Welcome to Irfanul nursery. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि जो apple ber का प्लांट हम ऑल ओवर इंडिया में सप्लाई करते हैं उसको हम बनाते कैसे हैं, उसका बनाने का क्या तरीका है, वही आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों ये जो प्लांट आप देख रहे हो इसको हम जंगली apple ber बोलते हैं। दोस्तों इसमें जो फ्रूट आते हैं वो बहुत ही छोटा-छोटा होता है और बहुत ज़्यादा खट्टा होता है। सबसे पहले हम मार्केट से इसका बीज खरीद के लेके आते हैं, उसके बाद इसमें हम इसका प्लांटेशन करते हैं और मिनिमम तीन से चार महीने बाद प्लांट कुछ ऐसा हो जाता है। तो दोस्तों आप एक चीज़ गौर कीजिए, इसमें से कुछ-कुछ प्लांट जो है काफ़ी मोटा है और ब्राउन कलर का हो चुका है। जैसे कि ये प्लांट आप देखिए, ये प्लांट काफ़ी मोटा है और ये प्लांट बिल्कुल ब्राउन कलर का हो चुका है। इसका मतलब ये है कि ये अभी ग्राफ्टिंग के लायक हो चुका है। लेकिन कुछ-कुछ प्लांट इसमें ऐसे हैं जो कि बहुत ज़्यादा पतला है, तो उसको अभी ग्राफ्टिंग नहीं किया जाएगा, उसको अलग किया जाएगा, उसके बाद खाद दिया जाएगा, फिर बीस से पच्चीस दिन बाद उसका ग्राफ्टिंग होगा। तो ग्राफ्टिंग करने का तरीका क्या है, आइए चलिए जानते हैं। तो दोस्तों अभी आप देख पा रहे हैं जो जो प्लांट के ऊपर ग्राफ्टिंग किया जाएगा उसको मिडिल से काटा जा रहा है ताकि उसके ऊपर अच्छे से ग्राफ्टिंग किया जा सके। और काटने के बाद ये कुछ ऐसा दिखता है। आप देखिए यहाँ पर जितने भी प्लांट है सब मिडिल से काटा हुआ है, इसके ऊपर अभी ग्राफ्टिंग होगा। तो दोस्तों अभी सबसे मेन काम शुरू होता है। ये जो ब्रांच आप देख पा रहे हो ये हमारा जो मदर प्लांट है उससे काट के हम लेके आए हैं। ये Ball sundari apple ber का ब्रांच है। जिस भी चीज़ का ब्रांच आप काट के लगाओगे वो प्लांट उसी में कन्वर्ट हो जाएगा। और अब देखिए कितना फिनिशिंग के साथ अभी ग्राफ्टिंग चल रहा है। जो लोग घर पे प्लांट तैयार करने की बात करते हैं वो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। बिल्कुल इसी तरीके से जो है apple ber का प्लांट तैयार किया जाता है। ये जो काम अभी चल रहा है इसके लिए बहुत प्रैक्टिस करना पड़ता है, सालों की प्रैक्टिस लगता है तब जाके बंदा परफेक्ट होता है। अगर जो पन्नी बांधा जा रहा है उसके अंदर हवा पानी घुस जाएगा तो फिर जर्मिनेशन नहीं हो पाएगा। बिल्कुल टाइटली बांधना पड़ता है और बहुत फिनिशिंग के साथ करना पड़ता है। बहुत प्रैक्टिस भी की भी ज़रूरत होती है इस चीज़ को करने के लिए। तो दोस्तों एक ग्राफ्टिंग वाला प्लांट मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप एक चीज़ गौर कीजिए, एक जगह पर खाली छोड़ा गया है, ठीक है। अभी मिनिमम एक हफ्ते से लेकर के दस दिन के अंदर अंदर उस जगह से कलियाँ निकलेगा और उसके बाद ये प्लांट एक नए प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगा। और इधर देखिए जो जो प्लांट ग्राफ्टिंग हो रहा है वो साइड में रखा जा रहा है। तो दोस्तों अभी जो नज़ारा आपको दिख रही है ये एक महीने बाद का नज़ारा है। आप देखिए जिस जगह पर खाली छोड़ा गया था उसी जगह से कलियाँ निकल रहा है। तो फाइनली ये एक नए प्लांट में कन्वर्ट हो चुका है।
और अभी ये जो नज़ारा आप देख रहे हो ये पाँच से छः महीने बाद का है। अभी ये प्लांट जो है फाइनली इस लायक हो चुका है कि इसको अभी सेल किया जा सकता है। जो प्लांट हम ऑल ओवर इंडिया में भेजते हैं आप तक पहुंचता है, यही प्लांट होता है, यही प्लांट आप तक पहुंचता है। और देखिए दोस्तों, जो प्लांट हम देते हैं उसका क्वालिटी कितना अच्छा है, कितना शानदार क्वालिटी हम मेंटेन करते हैं वो आप देखिए। इस प्लांट का हाइट जो है लगभग लगभग डेढ़ फीट इसका हाइट है देखिए। और इसका जो ब्रांच है काफ़ी मोटा है, पत्ते भी काफ़ी हेल्दी है। कोई भी प्रकार की शिकायत देने का मौका हम आपको नहीं देंगे दोस्तों। क्वालिटी में हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। ऐसा ही प्लांट अगर आपको चाहिए तो इस नंबर पे आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। इसके बारे में और भी डिटेल में जानना हो तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो के साथ, और तब तक के लिए गुड बाय।